ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम जिस चीज़ पे काम करने वाले हैं that is coding for these three models. मैं यहाँ पे लिखता हूँ मॉडल्स कौन कौन से। नंबर वन है जी आपका रैंडम फॉरेस्ट, डिसीजन ट्री हमने कल कर लिया था। नंबर टू हमारा है ADABoost, ये बाकी इसने खुद ही बना दिए। फिर हमने XGBoost करना है, ये बाकी जो है इसको बाद में देखते हैं। और यहाँ पे ग्रेडियंट बूस्टिंग भी ऐड कर लेते हैं, gradient boost. ये चार मॉडल्स आपको अभी कोडिंग के थ्रू हम देखते हैं, और अगर CatBoost और लाइट जीबीएम आया तो वो भी हम कर लेंगे। देन वी विल सी कि इनके अंदर कौन कौन सा डिफरेंस है। ये कोड आपको नहीं मिलेगा, इसी वजह से आप साथ साथ कोडिंग करेंगे। बाकी चैट जीपीटी जिंदाबाद, अगर किसी ने वहां से लेना है तो आप वहां से भी ले सकते हैं, लेकिन अगर ये चाहिए मेरे से तो इट्स बेटर कि आप साथ साथ काम कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। ठीक है, रैंडम फॉरेस्ट लगाने के लिए मैंने कल भी आपको दिखाया था, अगर आप डिसीजन ट्री में वापस जाएं तो बहुत ही सिंपल है, सेम वही सारे फॉर्मूले हैं जो आपने लगाने होते हैं डिफरेंट मॉडल्स के अंदर। एक रिग्रेसर है रैंडम फॉरेस्ट का और एक आपके पास क्लासीफायर आ जाएगा। मैं यहाँ पे सबसे पहले अपना लाइब्रेरीज को इंपोर्ट कर लेता हूँ। Import pandas as P D, pandas as pd, import numpy as np, import matplotlib as plt, import seaborn as sns, and then from sklearn import train test split, from ensemble import random forest classifier, और मैं साथ ही दूसरे भी कर लेता हूँ और random forest regressor भी कर लेते हैं, gradient boost regressor भी कर लेते हैं और gradient boost classifier भी कर लेते हैं। कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ता, but we can do all these four together ताकि हमारे पास जो पहले दो हैं वो इकट्ठे चल जाएं। ठीक है, फिर आ, हमारे पास accuracy स्कोर जो है वो इसका आ गया क्लासीफायर का, और मीन स्क्वायर्ड एरर इसका रख लेते हैं, R score R square score भी कर लेते हैं। चलिए तीन हम कर लेते हैं। ये हमने तीन मैट्रिक्स भी कर लिए। क्रॉस वैलिडेशन को अभी के लिए मैं स्किप करता हूँ क्योंकि हमने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट ऑलरेडी कर लिया हुआ है। मैं ये लाइब्रेरीज को इंपोर्ट कर लिया, मेरे पास होपफुली ये चल जाएंगी। लाइब्रेरीज होगी इंपोर्ट। ठीक है, मैं साथ साथ थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी आपको ब्रेक्स भी देता रहूंगा ताकि आप साथ साथ काम करते जाएं, और कोडिंग में आपको नींद नहीं आएगी। ऑब्वियसली एक अच्छा काम होता है, इसमें नींद कहाँ पे आनी है आपको। कभी ऐसा हुआ है कि रात को एक एरर रिजॉल्व करने बैठे हैं और सुबह सुबह हो गई है? चैट जीपीटी के दौर से पहले की बात कर रहा हूँ, होती होगी। ओके जी, सबसे पहले हमने डेटा सेट लोड करना है। यकीन माने मेरे पास गूगल का डेटा सेट पड़ा है, मैं उस पर भी काम करवा सकता हूँ, but I am I am using some other data set. और वो डेटा सेट क्या है, टिप्स का डेटा मैं यहाँ पे पहले लेता हूँ। Tips is equal to S N S dot load data set tips आ गया। इसको फिर एक्स और वाई के अंदर हम कन्वर्ट कर देते हैं। एक्स इज इक्वल टू, हमने टिप को ड्रॉप किया और वाई के अंदर टिप रख लिया। ठीक है, तो ये कौन सी प्रॉब्लम होगी हमारी?
regression की, ठीक है। ये क्यों किया मैंने? क्योंकि हम एल्गोरिथम को पहले समझ लें regression के जो हमारे रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर और gradient boost रिग्रेसर दोनों को हम लगाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ये हमने कर लिया। अब करते हैं train test split the data. Train test split the data करने के लिए आपके पास, आपको पता है, एक्स ट्रेन वाई ट्रेन और एक्स टेस्ट वाई टेस्ट करने के बाद आपके पास इस तरीके से एटी ट्वेंटी की रेशो के अंदर ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हो जाता है। एंड then हमने क्या करना है, हम यहाँ पे अपना मॉडल क्रिएट करते हैं। पहले करते हैं क्रिएट द मॉडल। मॉडल हमारे पास कौन सा है जनाब? Model is equal to random forest regressor. दूसरा ट्रेन द मॉडल, फिट किया एक्स ट्रेन वाई ट्रेन पे, फिर प्रिडिक्ट आ गया, वाई प्रिडिक्ट करेंगे, मॉडल प्रिडिक्ट एक्स टेस्ट पे कर लिया। एंड देन हमारे पास कुछ इस तरीके से हम एवेल्युएट द मॉडल कर लेते हैं और accuracy स्कोर आ रहा है। क्या ये ठीक आ रहा है कि गलत आ रहा है? गलत आ रहा है। रीजन क्या है? We need to evaluate this regressor model, evaluate the regression model. यहाँ पे अगर अब अब देखेंगे तो ये कुछ अच्छे तरीके से बताएगा हमें। देखा, समझदार है बच्चा। तो आर स्क्वायर स्कोर हमने यहाँ पे प्रेडिक्ट कर लिया, ठीक है। यहाँ पे एक गलती होनी है मेरे से, मैं जानबूझ के करता हूँ, पता नहीं क्यों मजा आता है मुझे, समझ से बाहर है, वो ये वाली है लेबल इनकोडिंग, और ये बस एक आदत सी बन गई है जानबूझ के करने की, बट इट्स फाइन। तो मैं एक्स को सारे के सारे को पकड़ के ही लेबल इनकोड कर दूंगा, ठीक है। लेबल इनकोड एक्स। तो एक्स के अंदर हमारे पास कौन कौन सी चीजें हैं आपको पता है? सेक्स आ गया हमारे पास, स्मोकर आ गया और डे। टाइम नहीं हमने करना, टाइम को लेबल इनकोड करेंगे तो ये टाइम का कॉलम क्या था, let me see, D F dot head tips dot head, tips dot head, time dinner था, ठीक है, इसको भी कर देते हैं। ये हमारे पास sex, smoker, day and time, सही बता रहा था। गिटहब कोपायलट ने गलत हो सकता है क्योंकि बिल्ट इन डेटा सेट के ऊपर ये अच्छा काम करता है। आजा टाइम, यस टाइम। तो यहाँ पे इसको इनकोड कर लेते हैं। ये पीछे वाले को मैं रिमूव कर देता हूँ, हमें रश नहीं डालना हमने। ओके जी, इनकोड कर लिया, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट कर लिया। Now the thing is it should fit the model, और ये हमारे पास accuracy स्कोर आ गया, प्रिंट accuracy स्कोर इसका आ गया, ठीक है। ये आया हमारे पास किस चीज का प्रिंट accuracy स्कोर आया, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। ये हमने लगाया रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर है ना, R score, R square, R two.
ये हमारे पास आ गया रैंडम फॉरेस्ट का। मैं सेम इसी चीज को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करके रैंडम फॉरेस्ट की जगह मैं यहाँ पे gradient boost रिग्रेसर करने लगा हूँ, एंड दैट्स इट। ओके हो गया। तो कौन सा मॉडल कदरे बेहतर परफॉर्म किया है? This one, gradient boost के ने अच्छा परफॉर्म किया है, राइट। अब अगर हम दोनों के फॉर एग्जांपल मैं इसको अगर कह दूं, फॉर एग्जांपल इसको अगर मैं रन करता हूं तो यहाँ पे मॉडल डॉट गेट पैराम्स अगर मैं करूं तो ये मेरे पास ग्रेड random forest रिग्रेसर के पैरामीटर्स हैं, ठीक है, हमने जो जिनकी बात की थी। अब ये अल्फा क्या है, क्राइटेरियन क्या है, मैक्सिमम डेप्थ क्या है, मैक्सिमम फीचर क्या है, लीफ नोड क्या है, ये सारा कुछ साइकिट लर्न ने अपनी मर्जी से लिखा हुआ है। सो यू कैन अंडरस्टैंड, अगर आप जाएंगे वहां पे random forest रिग्रेसर के ऊपर साइकिट लर्न की लाइब्रेरी में, अगर मैं इसको रन करता हूँ gradient boost रिग्रेसर को और यहाँ पे मॉडल डॉट गेट पैराम्स करता हूँ तो मेरे पास कुछ इस तरीके से इसके पैरामीटर्स आ जाएंगे और these are those parameter which are different than the first one, ठीक है। एन एस्टिमेटर वगैरह कितने होने चाहिए, कितना नहीं होना चाहिए, और ये बेसिकली आपके डिफॉल्ट वैल्यूज होती हैं। लॉस क्या है, ऑप्टिमाइजेशन फंक्शन क्या है। तो हम इसको कैरी ऑन करते हैं। यहाँ पे हमने अभी यूज किया है अपना सिर्फ और सिर्फ gradient boost और रिग्रेसर एंड क्लासीफायर को बाद में कर लेते हैं। यहाँ पे सिर्फ रिग्रेसर को चलाते हैं, एक और रिग्रेसर यहाँ पे ले आते हैं, ADA boost regressor कॉमा, बल्कि ADA boost regressor ही यहाँ पे करते हैं। ये मैंने किया। अब इसको मैं यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ क्योंकि you can actually run this thing. यहाँ पे सेम वही चीज, copy paste ADA boost regressor and done. ये फिर भी करीब करीब है ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेसर के। अभी हमने ट्यून नहीं किए, सिंपल हम इसको रन करके देख रहे हैं कि हमारे पास किस तरीके से ये रन होता है। अब मुझे बताएं कि XGBoost जो है उसकी लाइब्रेरी कौन सी है, क्या वो साइकिट लर्न के अंदर मौजूद है? हम पढ़ साइकिट लर्न रहे हैं ना, तो क्या वो मौजूद है वहां पे? नहीं है तो उसको कैसे रन करेंगे फिर XGBoost को?
उसकी लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी पड़ेगी, which is pip install XGBoost, ये वाली लाइब्रेरी, ठीक है, pip install XGBoost, simple। अब यहाँ पे हम ऊपर जाते हैं और यहाँ पे दोबारा लिखते हैं import XGBoost as XGB। इसको मैं रन करता हूँ और ट्राई करते हैं सेम एल्गोरिथम को यूज करने की, मे भी काम कर जाए मे भी ना करे। आई एम जस्ट ट्राइंग। मैं यहाँ पे एक्स जी बी रिग्रेसर मंगाते हैं, लेट्स सी। मेरा नहीं ख्याल काम करेगा, लेकिन फिर भी चलाने में क्या हर्ज है। वो कहते हैं XGBoost regressor is not defined. तो क्या हम कर सकते हैं इसके अंदर, क्या लिखेंगे यहाँ पे, X G B dot X G B regressor. समझ आई बात की? क्योंकि एक्स जी बी जो हमने किया है ना, ये बेसिकली इस लाइब्रेरी को किया हमने, ठीक है। तो अगर मैं इसको डॉट यहीं पे लगा के एक्स जी बूस्ट डॉट यहाँ पे जाके भी इसको ढूंढ सकता हूँ इसकी एपीआई के अंदर, जो अभी फिलहाल मुझे नजर नहीं आ रही। तो यही तरीकाकार बेस्ट रहेगा फिर मेरे ख्याल से, हमें पंगे लेने का फायदा नहीं है। तो एक्स जी बूस्ट रिग्रेसर भी इस तरीके से लग गया है, सिंपली वही चीज़ है लेकिन लाइब्रेरी आपकी डिफरेंट है। अच्छा जी, एक्स जी बूस्ट के बाद AdaBoost भी हो गया, cat boost कैसे लगेगा इसमें, cat boost कैसे लगेगा? पिप इंस्टॉल cat boost कर लें, टेंसरफ्लो के साथ भी लग जाते हैं, नो वरीज, उनके साथ भी लग जाते हैं, लेकिन हम cat boost को इस तरीके से भी लगा सकते हैं जैसे मैंने आपको दिखाया। तो यहाँ पे स्टार्ट में मैं दोबारा जाऊंगा, यहाँ पे लिखूंगा from cat boost import cat boost regressor, चल पड़ा। यहाँ पे सिंपली मैंने वही काम करना है, कॉपी, सिर्फ चेक करने के लिए कि सारे काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। Cat boost regressor, hopefully it will work and it worked.
चेक करो, मशहूरियां स्टार्ट हो गई हैं साथ में। कहते हैं जी आप टेंसर बोर्ड को क्यों नहीं यूज कर रहे, कर दें तो भी यूज, ठीक है। अब यहाँ पे ये रेट क्यों आ रहे हैं, किस वजह से आ रहे हैं, जब आपको ईपॉक्स वगैरह की समझ आएगी then you can understand this thing very well. और इंशाल्लाह वो हम बहुत जल्द देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप स्कोर्स वगैरह को प्रिंट करने के बाद लर्निंग रेट चेक करते हैं हर एक चीज़ का, ठीक है। देन हमारे पास और कौन सी चीज़ रह गई है? <coughs> नो इट्स फाइन। उसकी वर्बोस को आप अगर फॉल्स कर देंगे तो आपके मॉडल के नीचे आउटपुट वैसे नहीं आएगी जैसे आनी चाहिए थी। सिंपली इसी तरीके से आपके पास आर स्कोर आ जाएगा पॉइंट थ्री फाइव का, ठीक है। लाइट जीबीएम अगर परफॉर्म करना हो तो वो कैसे किया जाएगा? XGBoost अगर परफॉर्म इंस्टॉलेशन में टाइम ले रही है तो इंटरनेट का इशू है। मेरे पास इंटरनेट अल्हम्दुलिल्लाह वापस आके अच्छा खासा चल रहा है तो आई कैन यूज दिस। तो वही चीज़ है जी लाइट जीबीएम भी, pip install light GBM, shift enter, it's running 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 running, installed, अल्हम्दुलिल्लाह, नजर नहीं लानी बस। तो यहाँ पे हम लिखेंगे from light GBM import LGBM regressor, और ये मसला कर गया है क्योंकि ये L G B M regressor import light G B M and L G B from light G B M import L G B M regressor, it should work. क्यों नहीं काम कर रहा जी? No module name light G B M, ਥੱਲੇ फिर इंस्टॉल नहीं होया मतलब ਉਹਦਾ। Yes, by the way light G B M जो है, pip install light G B M, ये कह रहा होगा कि आप इसको बंद करके दोबारा चलाएं। Output line Python setup wheel did not run successfully, problem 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 problem, restart the kernel. I knew it. Kernel साहब ना गुस्सा कर जाते हैं अक्सर औकात, फिर कर गए ऐसे करना ही नहीं है, खेलना ही नहीं है, तो ये बाद में लगा के देखेंगे। फॉर नाउ जो एल्गोरिथम इंपॉर्टेंट थे वो हमने सभी लगा लिए हैं। मैं यहाँ पे सारी की सारी ऊपर वाले सेल और सारे के सारे नीचे वाले cell and this one as well उसको रन करता हूँ।
बाकी हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग का भी टॉपिक जो है मैं कल इंशाल्लाह या परसों आपको पढ़ाने वाला हूँ, तो ये सारे एल्गोरिथम हमने दोबारा से लगा के हाइपर पैरामीटर ट्यून फॉर्म में देखने हैं, ठीक है। So don't worry about that. अभी के लिए मैं सिर्फ आपको ये बताने वाला था कि किस तरीके से आप इनको रन कर सकते हैं। अब अगर मैं आपको एक और चीज़ दिखाऊं यहाँ पे, अगर ये काम कर गया तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ, अदरवाइज मैं लिंक सेंड कर दूंगा ब्लॉग का जहां से ये मैंने कॉपी किया। That's the issue. अगर हम सारी की सारी प्रेडिक्शन को y one two three four five six ऐसे लेके चलें, then we can do this. Y predict one और one, this one is first one, two two, this one is two is gradient boost, three three four, और यहाँ पे भी फोर। बर्गर आ जाता है एंड टाइम पे। चार एल्गोरिथम है जी, वन टू थ्री फोर, पंजवा कर देने ओहदे चों। So let's see how it works. पहला हमारा था रैंडम फॉरेस्ट, राइट? चलो पहले रन करके देखते हैं। So you will have this kind of plot के कौन सा कितना एक्यूरेट है आपको बता रहा है। बेसिकली ये सिंपल प्लॉट है, लाइन प्लॉट है, स्टैक लाइन प्लॉट इसको बोल देते हैं, या लाइन प्लॉट्स बार बार आप डिफरेंट एक्सेस उसके अंदर ऐड करते जाएं। तो हमारा पहला मॉडल है यहाँ पे था रैंडम फॉरेस्ट, दूसरा gradient boost, तीसरा AdaBoost, चौथा XGBoost, cat boost भी तो है। अच्छा हमने नाम ही नहीं चेंज किए, XGBoost फिर cat boost, मतलब यहाँ पे नाम भी चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको आर एफ बोल देता हूँ, G B X G B. So this is how you can see कि आपका वाई टेस्ट और वाई प्रेडिक्ट में कितना फर्क आ रहा है। अगर ये लाइन बिल्कुल सीधी हो तो इसका मतलब यह है कि प्रेडिक्शन आपकी जो वाई और एक्स की है वो सेम जा रही है, यानी एक की एक प्रेडिक्शन हो तो ये हंड्रेड परसेंट है, दो की दो हो इस तरीके से, तो ये लाइन कुछ इस तरीके से सीधी जानी चाहिए। लेकिन ये आपको बताती है कि यहाँ पे इस तरीके से accuracy जा रही थी, फिर ऐसे डाउन गई, फिर अप, फिर डाउन, फिर अप, फिर डाउन, और ये इस तरीके से आपकी accuracy जो है वो बहुत कम regression का आर स्क्वायर स्कोर, यानी कि स्ट्रेटनेस ऑफ द लाइन वो बहुत कम है ऑलरेडी, जिससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी जो आर स्क्वायर स्कोर है वो मैक्सिमम जो गया है हमारा पॉइंट थ्री सिक्स गया है, अगर आपने देखा हो यहाँ पे टू सिक्स यहाँ पे है, थ्री फाइव यहाँ पे है, वन नाइन यहाँ पे, ये तो बिल्कुल ही काम खराब कर गया ना एडेप्टिव बूस्टिंग।
और अगर हम टू थ्री देखें थ्री फाइव यहाँ पे, तो cat boost और बाकी एक दो एल्गोरिथम अच्छे काम किए हैं, बाकी नहीं किए। सो आर स्क्वायर की वैल्यू वैसे कम थी, इस वजह से इस तरीके से है। अगर इस पे क्लासीफायर लगाना हो तो वो लगा सकते हैं आप, कोई इशू तो नहीं है ना। क्लासीफायर कैसे करना है, सिर्फ एक्स और वाई में चेंज होनी है, मैट्रिक्स में चेंज होनी है, and then you can work on this hopefully, right. चलें मैं ये आपको नोटबुक ये वाली चलें भेज देता हूँ। आपने क्या करना है, आपने काम करना है इसी के क्लासीफायर बनाना है। एज योर असाइनमेंट। ये असाइनमेंट करने का आपको फायदा ये होगा, एक प्रैक्टिस हो जाएगी कोडिंग की। बाकी सारी बात है, आप बहुत बड़े कोडर हैं सारे के सारे, so you don't need to do that, लेकिन अगर आप कर लेंगे तो अच्छा हो जाएगा। मैं यहाँ पे अगेन इस रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।